प्रदेश में कोरोना की बिगड़ती हालत के लिए कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। हमीरपुर में कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि महामारी की विकराल हो रही परिस्थितियों से निपटने के लिए प्रदेश सरकार की ठोस नीति नहीं है। वहीं कोरोना प्रोटोकॉल को लेकर सरकार खुद ही कंफ्यूजन में होने के साथ साथ ठोस कार्य योजना बनाने में पूरी तरह से नाकाम है। कौशल ने सरकारी कर्मचारियों का संकट की घड़ी में वेतन काटने के निर्णय को भी सरकार की अनुभवहीनता का परिचायक बताया है। प्रेम कौशल ने कहा कि कर्मचारियों के वेतन में कटौती कर कोरोना से नहीं लड़ा जा सकता। इसके लिए धन जुटाने हेतु सरकार को अनावश्यक खर्चों में कटौती करने के साथ अलग अलग विभागों में जो धन खर्च नहीं हुआ उसका इस्तेमाल इस आपदा का मुकाबला करने के लिए करना चाहिए तथा प्रदेश में अनेक ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनको स्थगित कर जनता को इस आपदा से बचाने के लिए धन का प्रबंधन किया जा सकता है।
मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी हमेशा से दम भरते रहते हैं डबल इंजन सरकार का। अब तक इस घड़ी में जब प्रदेश के लोग संकट में हैं, धन का अभाव है, ऐसी घड़ी में वो जो दूसरा इंजन जिसकी बात भारतीय जनता पार्टी के लोग करते हैं, जिसकी बात मुख्यमंत्री हमेशा करते हैं, उसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, बजाय इसके कि आप प्रदेश के जो सरकारी कर्मचारी हैं उनकी तनख्वाह में कटौती करें, डीए उनका पहले आप फ्रीज कर चुके हैं। तो ये सरकार के निर्णय जो हैं स्वागत योग्य नहीं है। आज हिमाचल प्रदेश के अंदर कोरोना का संक्रमण जो है कम्युनिटी स्प्रेड की शक्ल ले चुका है और इसके लिए पूरी तरह से हिमाचल प्रदेश की सरकार का गैर जिम्मेदाराना जो व्यवहार है वो जिम्मेदार है।
प्रेम कौशल ने कहा कि प्रदेश में कोरोना वायरस के कम्युनिटी स्प्रेड के लिए पूरी तरह से सरकार जिम्मेदार है, क्योंकि नवरात्रों के दिनों में लाखों की तादाद में दूसरे प्रदेशों से श्रद्धालु देवी देवताओं के दर्शन करने के लिए आए, जिनमें से कई संक्रमित भी थे और बाहर से आने वाले संक्रमित लोगों तथा यहाँ से कुंभ और अन्य स्थानों पर तीर्थ यात्रा में गए लोगों के माध्यम से संक्रमण के मामले बढ़े। सरकार ने बाहर से आने जाने वाले लोगों को लेकर कोई नियम नहीं बनाए, जिसकी वजह से आज महामारी विकराल रूप धारण करती जा रही है और ऐसी परिस्थितियों में ही सरकार सजग नहीं है, क्योंकि बाहर से प्रदेश के अंदर प्रवेश पाने वालों को अभी भी खुली छूट है। प्रदेश सरकार ने बहत्तर घंटों की कोरोना टेस्ट नेगेटिव रिपोर्ट की शर्त रखी है, जिसको बाद में पलटकर एडवाइजरी का रूप दे दिया गया।
पिछले दिनों नवरात्रों के दौरान हिमाचल प्रदेश के अंदर लाखों की तादाद में श्रद्धालु देवी देवताओं के दर्शन करने के लिए पहुँचे, जिनमें से बहुत से लोग इस वायरस से संक्रमित थे। और इसी तरह हिमाचल के भी बहुत से लोग कुंभ नहाने के लिए अथवा अलग-अलग तीर्थ स्थानों पर तीर्थ यात्रा के लिए बाहर गए और संक्रमित होकर उनमें से कुछ लोग प्रदेश में वापस आए। लेकिन सरकार की बाहर से हिमाचल प्रदेश के अंदर प्रवेश करने वाले लोगों के लिए कोई नीति नहीं है, कोई नियम नहीं है। It is free for all. और इसी वजह से आज प्रदेश के अंदर कोरोना जो है वो कम्युनिटी स्प्रेड की सीमा तक बढ़ चुका है। हाल ही में सरकार ने एक निर्णय लिया जिसमें ये कहा गया कि प्रदेश से बाहर से जो भी हिमाचल प्रदेश में आएगा उसको बहत्तर घंटे पहले की कोरोना टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी पड़ेगी। कुछ ही समय के बाद उस निर्णय को बदलकर एडवाइजरी का रूप दे दिया गया। तो जब सरकार की नीति स्पष्ट नहीं होगी, ढुलमुल होगी, सरकार कोई नियम नहीं बनाएगी और नियम बनाएगी तो उनकी पालना नहीं होगी, तो कैसे आप इस प्रदेश के लोगों को इस संक्रमण से बचाएंगे, ये किसी की समझ में नहीं आ रहा।